Everyone welcome to Tashu Academy banking and law. आप सभी व्यूअर का बहुत बहुत स्वागत है। ये वीडियो है GENERAL AWARENESS का, जो बेनिफिट करेगा LAW OFFICER के लिए और raj bhasha adhikari के लिए, क्योंकि दोनों का पेपर सेम होगा। बस कुछ ही दिन बचे हैं आपके प्री एग्जाम होने में, और GENERAL AWARENESS का अगर आपने सब्जेक्ट जो है काफ़ी अच्छे से प्रिपेयर किया है, काफ़ी अच्छे से अब आप लोग रिवीजन करिए। जितना अच्छा आपका GENERAL AWARENESS होगा उतना ही हेल्प आपको प्री क्लियर होने में भी होगा। तो इस टाइम सिर्फ आप GENERAL AWARENESS को खूब अच्छे से रिवीजन करिए और खूब अच्छे से पढ़िए। तो इस वीडियो में हमने लिए हैं 26 सितंबर से लेकर 25 अक्टूबर तक के टोटल 100 क्वेश्चन। तो इस वीडियो में आपको 50 क्वेश्चन मिलेंगे जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके जीए के सेक्शन के लिए, और अगला जो पार्ट होगा उसमें 50 क्वेश्चन मिलेंगे आपको 26 सितंबर से 25 अक्टूबर के बीच के। ये सारे क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। और अब आपको क्या करना है, जितना भी आपका GENERAL AWARENESS पढ़ा हुआ है उसको खूब अच्छे से रिवीजन करिए, जिससे आपको जो डेटा है, जिससे आपको जो आंसर है वो काफ़ी अच्छे से लर्न हो जाए। जितना अच्छा आपका जीए सब्जेक्ट होगा उतना अच्छा आपका एग्जाम होगा प्री का, और प्री क्लियर भी हो जाएगा अगर आपने जीए में काफ़ी अच्छा स्कोर कर लिया। अगर जीए का पेपर आपका अच्छा नहीं हुआ तो स्कोर जो होता काफ़ी कम हो जाता, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा नंबर हम जीए वाले सेक्शन में गेन करते हैं। तो अब जो समय है वो काफ़ी जीए पे मजबूत पकड़ बनाने की है। तो यहाँ पर आप जीए को काफ़ी अच्छे से रिवीजन करिए। यहाँ पर जो क्वेश्चन है वो आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में मिलेगा। चलिए विदाउट डिले इस वीडियो को शुरू करते हैं। लाइक शेयर सब्सक्राइब आप लोग कर लीजिएगा। यहाँ पर वीडियो शुरू करने से पहले कुछ इंपॉर्टेंट डेट हैं जो आप लोग को जान लेना चाहिए। देखिए सारे डेट हम लोग याद नहीं कर सकते, बहुत सारे डेट हैं जिसको हम याद नहीं कर सकते हैं। तो कुछ जो इंपॉर्टेंट डेट है जो आपके एग्जाम में हमेशा पूछे गए हैं उनको अगर हम याद कर लें तो जो प्रश्न पूछा जाएगा, जो क्वेश्चन आएगा, उसमें से हम आंसर को एलिमिनेट कर सकते हैं जो हमारा क्वेश्चन पढ़ा हुआ है, जो हमारी डेट पढ़ी हुई है। तो यहाँ पर कुछ ही लिए गए हैं जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जो हमेशा पूछे जाते हैं। जैसे यहाँ पर फिफ्थ अक्टूबर है, यानी 5 अक्टूबर है, विश्व शिक्षक दिवस मनाया जाता है, वर्ल्ड टीचर्स डे मनाया जाता है। और उनकी जो थीम इस बार की थी वो शिक्षा का परिवर्तन शिक्षकों के साथ शुरू होता है, ये इनकी थीम थी। दूसरा है 11 अक्टूबर, यानी मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस, और जिसकी थीम थी हमारा समय अभी है, हमारा अधिकार हमारा भविष्य। 16 अक्टूबर को होता है विश्व खाद्य दिवस। विश्व खाद्य दिवस होता है, वर्ल्ड फूड डे होता है, और इसकी थीम थी किसी को पीछे ना छोड़ें। 20 अक्टूबर को जो होता है विश्व सांख्यिकी दिवस होता है, वर्ल्ड स्टैटिक डे होता है, और जिसकी थीम थी सतत विकास के लिए डेटा या डाटा। तो ये कुछ थी।
और डेज हैं, जैसे ट्वेंटी फोर्थ अक्टूबर जो 24 अक्टूबर है, विश्व पोलियो दिवस मनाया जाता है और उनकी थीम क्या है? विश्व पोलियो दिवस 2022 माताओं और बच्चों के लिए स्वस्थ भविष्य। तो ये थीम है और कुछ डेट थे जो अक्टूबर मंथ के थे, काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, हम सभी याद नहीं रख सकते हैं, तो कुछ जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है उनको याद करके हम क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए अब शुरू करते हैं। टॉप जो 50 क्वेश्चन इसमें लिए गए हैं जो काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, उनको हम फटाफट जो है क्वेश्चन पढ़ेंगे और उसका आंसर बताएंगे, यहाँ पे कोई डिस्कशन नहीं होगा। तो चलिए फटाफट क्वेश्चन को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर जो इंडिया की रैंक रही है ग्लोबल हंगर इंडेक्स में, ठीक है, ग्लोबल हंगर इंडेक्स में इंडिया की क्या रैंक रही है। अगर आपने अभी तक पढ़ लिया है क्वेश्चन को, तो अगर आप वीडियो देख रहे हैं और आप ये चाहते हैं कि आपको क्वेश्चन का आंसर लर्न रहे, तो आप कमेंट में जरूर उसका आंसर दीजिएगा। और लास्ट में ये आप जरूर बताइएगा कि अगर आपने 50 क्वेश्चन पूरे पूरे देखे हैं तो आपके कितने आंसर सही आ रहे हैं, ये भी अपने आप को एक आकलन, एक एवोल्यूशन जरूर करिएगा। यहाँ पर जो इंडिया की रैंकिंग है वो है 107, यानी 107 है इंडिया की रैंकिंग ग्लोबल हंगर इंडेक्स में। यहाँ पर आप बताइए कि पहले स्थिति, पहले पे कौन है और सबसे लास्ट में कौन है, यानी सबसे स्थिति किसकी बेहतर है और किसकी स्थिति सबसे खराब है, ये भी दोनों डेटा आपको याद होना चाहिए और कमेंट करके आप जरूर बताइए। तो यहाँ पर जो किस कंट्री के द्वारा अभी 19 नंबर के जो इंटरपोल जनरल असेंबली हुई है वो किस कंट्री के द्वारा होस्ट किया गया है, वो उसका आंसर क्या होगा? उसका आंसर होगा इंडिया। ठीक है, इंडिया के द्वारा जो है अभी 90 नंबर की इंटरपोल जनरल असेंबली जो हुई थी उसको होस्ट की जा रही है। तो यहाँ पर एक मीटिंग हुई थी न्यू दिल्ली में, भारत और किस देश के बीच में वो मीटिंग हुई थी और टॉपिक था इनका जो agriculture and issues of cooperation. तो इस मुद्दे को लेकर किन दो देशों के बीच में एक बैठक नई दिल्ली में हुई थी, तो पहली देश हो गई कंट्री जो हो गई इंडिया और दूसरा जो है वो बोत्सवाना। पर आप देखिए एक लिस्ट जारी की गई है जिसका नाम है IIFL wealth Hurun India rich list 2022। तो इसके अनुसार जो एस्टिमेट नेटवर्थ है ten lakh ninety four thousand four hundred crore जो नेटवर्थ है, तो इस नेटवर्थ के हिसाब से सबसे टॉप यानी पहले नंबर पे कौन है इस लिस्ट के अनुसार, तो वो हैं गौतम अडानी। ठीक है, गौतम अडानी इस लिस्ट के अनुसार पहले नंबर पर हैं, जिनका एस्टिमेट नेटवर्थ कितना है ten lakh ninety four thousand four hundred. तो ये भी डेटा आप याद जरूर रखिएगा। यहां पर क्या है, एक बायलिटरल मीटिंग हुई थी, ठीक है, जिसमें डिफेंस मिनिस्टर हमारे राजनाथ सिंह ने कुछ देशों के साथ हमारे भारत की कुछ एक शहर में बैठक ये हुई थी, बायलैटरल मीटिंग हुई थी। उसमें कौन से देश थे, उस देश के कौन कौन से लीडर थे, जैसे मेडागास्कर, मोजाम्बिक, मंगोलिया और सूरीनाम। इन देशों के साथ द्विपक्षीय बैठक हुई थी राजनाथ सिंह की, जो हमारे डिफेंस मिनिस्टर हैं। तो उनमें से किस स्थान पर हुई थी, तो वो स्थान है गांधीनगर, गुजरात। यहाँ पर बैठक हुई थी। यहाँ पर ये नहीं कि आप बस ये स्थान याद रखें, इन देशों का भी नाम याद रखें। कभी-कभी ये देश पूछ लिए जाते हैं कि इनमें से कौन से देश जो हैं वो इस बैठक में शामिल नहीं थे, यानी इंक्लूड नहीं थे।
यहाँ आपसे पूछा गया है कि दादा साहब फाल्के अवार्ड जो है 2020 का इनमें से किसको दिया गया है? तो दिया गया है अभिनेत्री आशा पारेख को, ठीक है। यहाँ पर बी आंसर बिल्कुल सही है। 2020 का है दादा साहब फाल्के पुरस्कार और ये 2022 में दिया गया है, क्योंकि दो साल जो है कोविड में था तो उसमें ये सारे अवार्ड नहीं दिए गए थे, तो ये 2020 का अवार्ड अब 2022 में दिया गया है एक्ट्रेस आशा पारेख को। यहाँ पर एक बुक है और उस बुक का राइटर कौन है यहाँ पे आपको आंसर करके बताना है। उस बुक के राइटर कौन है? उस बुक का नाम है a portrait of a writer as young wife, ठीक है, ये बुक का नाम है और उसके राइटर कौन है। अगर आपने पढ़ा है तो फटाफट आप लोग कमेंट में जरूर बताइएगा। तो उसका नाम है मीना कंडासामी। मीना कंडासामी नाम है जो इस पुस्तक को उन्होंने राइट किया है। उस पुस्तक का नाम है a portrait of a writer as young wife. पुस्तक के लेखक हैं मीना कंडासामी। इस क्वेश्चन में ये पूछा जा रहा है कि जो इंडियन गवर्नमेंट है उनकी कौन से मिंट ने एक कॉइन को डिजाइन किया है, वो कॉइन कौन सी होगी? जो कॉइन होगी रजत स्मृति चिन्ह आप बोल सकते हैं, जो सिल्वर स्मृति चिन्ह होती है वो कॉइन होगी। और ये क्यों अभी जो टी ट्वेंटी विश्व कप हुआ था, ठीक है, उसके लिए एक कॉइन बन डिजाइन किया गया है, किस मिंट के द्वारा किया गया है, जिसका वेट होगा 40 ग्राम का वो वेट होगा, और उसका डायमीटर 44 होगा और उसकी जो प्योरिटी होगी वो 999 जो प्योरिटी होती वो होती है। तो इनमें से किस मिंट के द्वारा लॉन्च किया गया है यानी डिजाइन किया गया है वो, तो वो है आपका कोलकाता टकसाल के द्वारा, ठीक है। कोलकाता जो मिंट है इनके द्वारा ये सिक्का जो रजत स्मृति चिन्ह है, जो सिक्का है, कॉइन है, इसको डिजाइन किया गया है। सिक्का जो बेसिकली डिजाइन किया गया है वो जो हमारा वर्ल्ड कप की थीम है, ठीक है, उस पर सिक्का लॉन्च किया गया है, ठीक है। तो काफी इंपॉर्टेंट है, यहां पर याद रखिएगा, ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है। पर जो पूछा गया है कि किस मिनिस्ट्री के द्वारा एक एप्लीकेशन है लैंग्वेज डिक्शनरी मोबाइल एप्लीकेशन जिसका नाम है साइन लर्न, तो इनमें से किस मिनिस्ट्री के द्वारा लॉन्च किया गया है? वो मिनिस्ट्री है सोशल जस्टिस एंड एम्पावरमेंट यानी सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय के द्वारा साइन लर्न नाम का language dictionary mobile application launch किया गया है। रिसेंटली बिहार के जो चीफ मिनिस्टर हैं नीतीश कुमार और वहाँ के जो एजुकेशन मिनिस्टर हैं प्रोफेसर चंद्रशेखर, इन्होंने ये घोषणा किया, अनाउंसमेंट किया है कि इनके यहाँ पे जो शिक्षा विभाग है अभी भी हिंदी और उर्दू अकादमी की तर्ज पे चल रहा है, तो अभी कौन सी लेटेस्ट और जो लैंग्वेज है वो शामिल की जाएगी, ऐसा उन्होंने उस अकादमी के लिए घोषणा की है। तो वो है आपकी आंसर डी होगा, बी एंड ए, यानी होगा सुरजापुरी और बज्जिका, ये दो लैंग्वेज की एकेडमी ओपन करने की घोषणा की गई है चीफ मिनिस्टर नीतीश कुमार के द्वारा। यहाँ पर जो क्वेश्चन है वो ये है कि ग्रुप ऑफ सिलिकॉन वैली के द्वारा एक प्राइज यानी एक अवार्ड जो है अनाउंस किया गया है जिसका नाम है ब्रेक थ्रू अवार्ड तो 2023। इनमें से किसको ये अवार्ड दिया गया है for several discoveries in theoretical computer science and mathematics, इनमें किसको दिया गया है ब्रेक थ्रू अवार्ड 2023, तो ये भी याद रखिएगा, और किस चीज के लिए दिया गया है ये भी याद रखिएगा, तो वो दिया गया है डैनियल स्लीपमैन को। यहां पर आंसर ए सही होगा।
Civil aviation minister Jyotiraditya M Scindia recently inaugurated the fourth Heli India summit 2022 2022 which of the following city. इनमें से किस सिटी में चौथी हेली इंडिया शिखर सम्मेलन 2022 का उद्घाटन किया है जो हमारे सिविल एविएशन मिनिस्टर हैं ज्योतिरादित्य एम सिंधिया ने? तो वो सिटी है श्रीनगर। श्रीनगर में ये जो हेली इंडिया समिट 2022 है इसको उद्घाटन किया है हमारे नागरिक विमानन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने। The Global Alliance on Green Economy was launched recently during the 8 World Green Economy Summit. Where was the conference held? तो अभी जो आठवें विश्व हरित अर्थव्यवस्था शिखर सम्मेलन के दौरान हरित अर्थव्यवस्था पर एक वैश्विक गठबंधन की शुरुआत की गई है, तो ये जो कॉन्फ्रेंस है वो कहाँ पर हेल्ड किया गया है? तो वो हेल्ड किया गया है दुबई में। यहाँ पर दुबई जो होगा इसका सही आंसर होगा। अक्टूबर 2022 Prime Minister Narendra Modi laid the foundation stone of bulk drug park in which of following state. तो किस राज्य में बल्क ड्रग पार्क की आधारशिला रखी है हमारे पीएम ने? तो वो राज्य है हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश में बल्क ड्रग पार्क की आधारशिला रखी गई है। यहाँ पर रिसेंटली अभी 2022-23 के लिए राष्ट्रीय साधन मेधा स्कॉलरशिप योजना जो है वो कब तक के लिए रखने की मंजूरी प्रदान कर दी गई है? तो वो 2025-26 तक रखने की मंजूरी प्रदान कर दी गई है। यहाँ पर अभी हाल ही में प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने किस देश के मध्य कुशियारी रिवर नदी के लिए एक समझौता ज्ञापन को मंजूरी दी है? तो वो किस देश के साथ वो मंजूरी दिया उन्होंने, जो ये कुशियारी रिवर ये याद रखिएगा, और कौन सी कंट्री के बीच ये मंजूरी प्रदान की गई है? तो वो कंट्री है बांग्लादेश। हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ द्वारा किस भारतीय महिला गोलकीपर को F I H goalkeeper of the year 2021-22 के लिए चुना गया है? तो इनमें से किसको चुना गया है? वो हैं ए और डी, यहाँ पर आंसर होगा। यहाँ पर सविता पुनिया और पी आर श्रीजेश जो हैं उनको चुना गया है F I H goalkeeper of the year 2021-22 के लिए। हाल ही में केंद्रीय गृह एवं सहकारिता मंत्री अमित शाह ने Eastern and North Eastern Cooperative Dairy Conclave 2022 का उद्घाटन किया है। किस जगह पर किया है? वो है स्थान सिक्किम। सिक्किम में किया गया है Eastern and North Eastern Cooperative Dairy Conclave 2022। 11 अक्टूबर 2022 को आर्मी वाइस वेलफेयर एसोसिएशन की अध्यक्ष अर्चना पांडे ने नई दिल्ली स्थित सशस्त्र बल क्लिनिक में किस एक एकीकृत सुविधा का उद्घाटन किया है? तो उसका नाम है संजीवनी लाइफ स्टाइल क्लिनिक का उद्घाटन अर्चना पांडे के द्वारा किया गया है।
ग्यारह अक्टूबर 2022 को केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने लोकनायक जिनको कहते हैं, जयप्रकाश नारायण को कहते हैं, इनकी अभी जयंती थी, ठीक है, कैवी जयंती थी, आपको फटाफट कमेंट में बताना है। तो उनकी एक प्रतिमा लगाई गई है, उनका जो जन्मभूमि है सिताब दियारा में, तो एक उनकी प्रतिमा लगाई गई है, तो उनकी कैवी जयंती पर यह प्रतिमा को सेलिब्रेट किया गया है। तो वो उनकी जयंती थी एक सौ इक्कीसवीं यानी 121 जयंती उनकी थी, और इस पर उनकी एक प्रतिमा उनके जन्मभूमि सिताब दियारा में लगाया गया है। Who among the following has recently been elected as the new national president of Indian National Congress? तो जो अभी राष्ट्रीय अध्यक्ष चुने गए हैं भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के, वो कौन हैं? तो वो हैं मल्लिकार्जुन खड़गे। हाल ही में एशिया के सबसे बड़े कंप्रेस बायोगैस प्लांट का उद्घाटन किया गया है, वो किस राज्य में किया गया है? वो राज्य है पंजाब, पंजाब में किया गया है। Among the following has been appointed as the fifth chief justice of India, यानी 50 नंबर के जो मुख्य न्यायाधीश हैं भारत के, वो कौन से हैं जिनको नियुक्त किया गया है? तो वो हैं justice D Y Chandrachud. D Y Chandrachud जो है भारत के 50वें मुख्य न्यायाधीश हैं। The Assembly of International Solar Alliance held recently, it has been organized under the chairmanship of which country? अभी जो हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन की पांचवी महासभा किस देश की अध्यक्षता में आयोजित की गई है? तो वो देश कौन सा है? वो देश है भारत। इंडिया की अध्यक्षता में ये पांचवी जो है सौर गठबंधन महासभा का जो है आयोजन किया गया है, और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है ये आप कमेंट करके जरूर बताइएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। यहाँ पर सिर्फ आपको ये बताना है कि जो मेक इन इंडिया कार्यक्रम था वो कब आया था, पहला चीज़ बताना है, और दूसरा उसने कितने वर्ष पूरे कर लिए हैं ये आपको बताना है। तो यहाँ पर मेक इन इंडिया प्रोग्राम के जो है टोटल 8 वर्ष पूरे हो गए हैं, और ये कब लॉन्च हुआ था तो ये आपको कमेंट करके जरूर बताना है। हाल ही में 2 दिवसीय पर्यावरण मंत्रियों के राष्ट्रीय सम्मेलन निम्न से किस राज्य में आयोजित किए गए हैं? तो वो राज्य है गुजरात। गुजरात में जो है अभी 2 दिवसीय पर्यावरण मंत्रियों के राष्ट्रीय सम्मेलन हुए हैं, और वो कहाँ हुए हैं? गुजरात। Objective of PM Divine scheme is for the development of which of the following regions of India? किस क्षेत्र के विकास के लिए जो पीएम डिवाइन योजना है उसका उद्देश्य है? तो वो है आपका उत्तर पूर्वी क्षेत्र यानी नॉर्थ ईस्टर्न रीजन जो है उसके विकास के लिए है ये पीएम डिवाइन योजना। में सर्बियाई वैज्ञानिक ने बीटल की एक नई प्रजाति का नाम निम्न से किस टेनिस खिलाड़ी के नाम पर रखा है? उनका नाम है नोवाक जोकोविच। में प्रधानमंत्री ने पीएम किसान सम्मान सम्मेलन 2022 का उद्घाटन किस शहर में किया है? तो वो शहर है नई दिल्ली। नई दिल्ली में यह किया गया है पीएम किसान सम्मान सम्मेलन 2022 का उद्घाटन। हाल ही में विश्व बौद्धिक संपदा संगठन के द्वारा ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2022 जारी किया गया, उसमें से भारत की रैंकिंग कौन सी है जो अभी ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स जारी किया गया है intellectual property, world intellectual property organisation के द्वारा, तो भारत की जो रैंक है वो है 40 नंबर, ठीक है, 40वीं रैंक है। अभी मैंने आपसे पूछा था जो 107वीं रैंक पे जो पहला क्वेश्चन कराया था, अगर उसको लर्न है आप बताइए कौन सी इंडिया की रैंक किसमें 107वीं है, वो है। आपको मैं क्वेश्चन जो है आपको पढ़ा भी चुका हूं, अगर आपको कमेंट में आएगा तो मैं आपको वहां पे आंसर टैग कर सकता हूं।
हाल ही में भारत के चुनाव आयोग ने किसे नेशनल आइकन बनाया है? तो वो है पंकज त्रिपाठी। पंकज त्रिपाठी को चुनाव आयोग ने नेशनल आइकन बनाया है। रिसेंटली जो सऊदी अरब के प्रधानमंत्री के रूप में किसको नियुक्त किया गया है, वो है मोहम्मद बिन सलमान। ये पीएम बनाए गए हैं अभी रिसेंटली सऊदी अरब के। यहाँ पर जो पूछा गया है रिसेंटली एक ड्रोन को बनाया गया जिसका नाम है ड्रोनी। तो इनमें से कौन सी कंपनी के द्वारा ड्रोनी को बनाया गया है? वो कंपनी है Garud aerospace private limited. Garud aerospace private limited के द्वारा जो ड्रोनी है, यानी जो ड्रोन है जिसका नाम ड्रोनी है, उसको बनाया गया है इस कंपनी के द्वारा। और देखिए आपसे एक डेज पूछा गया है, यानी विश्व पर्यावास दिवस कब मनाया जाता है, वर्ल्ड हैबिटेट डे कब सेलिब्रेट किया जाता है, तो तीन अक्टूबर को वर्ल्ड हैबिटेट डे सेलिब्रेट किया जाता है। यहाँ आप मुझे कमेंट में करके बताइए कि पाँच अक्टूबर और ग्यारह अक्टूबर को क्या सेलिब्रेट किया जाता है, ये कमेंट में करके जरूर बताइएगा। में भारत का पहला पूर्ण रूप से डिजिटल साक्षर पंचायत केरल का कौन सा ग्राम बना है? तो ये केरल के सारे गांव हैं, ठीक है, एक विलेज है यहाँ पर, और वो कौन सी विलेज है जो डिजिटल साक्षर पंचायत बनी है, पहली है और पूर्ण रूप से भारत की पहली है, वो कौन सी है? वो है पुल्लमपारा। पुल्लमपारा जो है अब पहली डिजिटल साक्षर पंचायत हो गई है। फुली डिजिटली लिटरेट पंचायत कौन है? वो केरल का पुल्लमपारा। आपसे पूछा जा रहा है वर्ल्ड कॉटन डे कब सेलिब्रेट किया जाता है, तो वो किया जाता है सात अक्टूबर को। यहाँ पर अक्टूबर के जितने भी इंपॉर्टेंट डे हैं वो मैंने करा दिए हैं। बाकी अगर आपसे कुछ और पूछा जाता है तो आप वहाँ पर एलिमिनेट करके कर सकते हैं। तो अक्टूबर के जितने भी ये हैं उतने कम से कम आप जरूर याद रखें। ICC player of the month जीतने वाली पहली भारतीय महिला क्रिकेटर कौन बनी? तो वो बनी है हरमनप्रीत कौर, ठीक है, जो पहली महिला क्रिकेटर हैं ICC player of the month जीतने वाली। हाल ही में अंतरिक्ष की यात्रा करने वाली पहली अमेरिकी मूल की महिला बनी है, उनका क्या नाम है? उनका नाम है निकोल मान। निकोल मान जो है अंतरिक्ष की यात्रा करने वाली पहली अमेरिकी मूल की महिला हैं। Anton Zeilinger, one of the winners of the Nobel Prize 2022 in physics, is from which of the following country? यानी जो फिजिक्स में इस बार का नोबल जीते हैं जिनका नाम है एंटोन जिलिंगर, वो किस देश के हैं? तो वो हैं ऑस्ट्रिया के। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने निम्न से किसके मार्गदर्शन के लिए युवा 2.0 लॉन्च किया है? यानी recently PM Narendra Modi has youth 2.0 launch for guidance किसके लिए किया है? तो वो किया है युवा लेखक यानी युवा राइटर के लिए युवा 2.0 लॉन्च किया है। हाल ही में किस भारतीय अमेरिकी को संयुक्त राज्य अमेरिका द्वारा लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो वो हैं विवेक लाल। विवेक लाल को सम्मानित किया गया है। Indian state has recently announce setting up of the world's largest jungle safari park. तो अभी किस राज्य में दुनिया का सबसे बड़ा जंगल सफारी पार्क स्थापित करने की घोषणा की जा रही है? तो वो राज्य है हरियाणा।
हाल ही में भारतीय वायुसेना में शामिल किए गए पहले made in India light combat helicopter का क्या नाम रखा गया है? उसका नाम है प्रचंड। प्रचंड उसका नाम रखा गया है। यहाँ आपसे पूछा गया है कि जो आयुष्मान एक्सीलेंस अवार्ड 2022 का है, उनमें से किसको दिया गया है, किस स्टेट को दिया गया है, तो वो दिया गया है उत्तर प्रदेश, ये जरूर याद रखिएगा। हाल ही में भारत ने made in India motor bike किस देश को द्विपक्षीय व्यापार के रूप में सौंपी है, किस देश को सौंपी है, तो वो देश है Lebanon. Which country the Indian Navy has recently signed an agreement on white shipping information exchange. तो जो ये व्हाइट शिपिंग इंफॉर्मेशन एक्सचेंज है, इस पर एक एमओयू साइन किया गया, एग्रीमेंट किया गया है भारतीय नौसेना और किस देश के द्वारा, तो वो देश है न्यूजीलैंड, न्यूजीलैंड के द्वारा। Recently her start a startup platform has been created by which university? किस विश्वविद्यालय के द्वारा एक स्टार्टअप प्लेटफॉर्म बनाया गया है जिसका नाम है हर स्टार्ट, तो वो कौन सा विश्वविद्यालय है? वो है गुजरात विश्वविद्यालय, गुजरात यूनिवर्सिटी। हाल ही में जारी स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण 2022 पुरस्कार में बड़े राज्यों की श्रेणी के तहत कौन सा राज्य टॉप है, यानी पहले नंबर पे है, शीर्ष पे है, तो वो राज्य है तेलंगाना। तेलंगाना जो है स्वच्छ सर्वेक्षण जो ग्रामीण 2022 का पुरस्कार है ना, उसमें पहले स्थान पर है। यहाँ पर आप देख लीजिएगा स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण 2022 में जो टॉप कैटेगरी में है वो है Telangana. Recently the Nobel of medicine और physiology 2022 who has become the winner of the award. यहाँ पर आप मेडिसिन या चिकित्सा यानी फिजियोलॉजी में कहिए कि जो अवार्ड नोबेल प्राइज दिया गया है उसका उनका क्या नाम है, तो उनका नाम है स्वाते पाबो। स्वाते पाबो को दिया गया चिकित्सा का नोबेल पुरस्कार। Recently, who has been announced to be awarded the Nobel Prize for Literature for the year 2022? 2022 के लिए जो नोबेल प्राइज दिया गया लिटरेचर के लिए वो किसको दिया गया है? वो दिया गया है एनी अनॉक्स को लिटरेचर के लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया है। तो बस आज की वीडियो में इतने ही क्वेश्चन थे, टोटल 50 क्वेश्चन थे जो मैंने आपसे डिस्कस कर लिए हैं। और यहाँ पर सिर्फ आप रिवीजन करिएगा, क्वेश्चन पढ़िए और आंसर चेक करिए सही है या गलत। अगर नहीं है, आपने नहीं पढ़ा है तो उसको पढ़ के लर्न कर लीजिए, अगर गलत है उसको सही कर लीजिए, अगर सही है तो उसको अपने सही में काउंट कर लीजिए। तो बस चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। God bless you to all, thank you for watching. ज़्यादा से ज़्यादा अपना जीए पोर्शन मजबूत करिए, जितना मजबूत करेंगे उतना आपको बेनिफिट होगा प्री एग्जाम क्लियर करने में। Thank you for watching.